बहुत समय पहले की बात है। मुगल सम्राट अकबर एक बड़े सम्राट थे। उनके दरबार में एक बहुत ही बुद्धिमान और चतुर विशेषज्ञ थे, तेनालीराम। अकबर, जो हमेशा नए मजाकिया प्रश्नों से परेशान रहते थे, एक दिन सोचे कि क्यों न तेनालीराम से एक अजब सवाल पूछा जाए।
अकबर ने पूछा, तेनालीराम, तुम्हें आज एक ऐसा सवाल पूछना है जिसका जवाब मैं नहीं जानता। अगर तुम सही जवाब दे पाओगे तो मैं तुम्हें बहुत बड़ी इनाम दूँगा। तेनालीराम हँसते हुए बोले, ज़रूर, सम्राट। पूछिए, मैं तैयार हूँ। अकबर ने सवाल पूछा, जब सबसे बड़ी आलसी सेना स्वर्ग में पहुँची, वहाँ क्या हुआ? तेनालीराम मुस्कराए और कहा, सम्राट, जब आलसी सेना स्वर्ग में पहुँची तो वहाँ कुछ नहीं हुआ। अकबर चौंके, क्या कोई घटना नहीं हुई? तो फिर वह सेना स्वर्ग कैसे पहुँची? तेनालीराम ने हँसते हुए जवाब दिया, सम्राट, जब आलसी सेना स्वर्ग में पहुँची तो उन्होंने वही किया जो वह हमेशा करती थी, सोती रही। उन्होंने कुछ नहीं किया, ना ही स्वर्ग के बारे में सोचा, ना ही अन्य किसी काम की तैयारी की। अकबर समझ गए कि तेनालीराम ने कैसे सिखाया कि आलसी सेना कभी भी किसी महत्वपूर्ण काम में सफल नहीं हो सकती और उसने तेनालीराम को बड़ा इनाम दिया। तेनालीराम की यह कहानी सिखाती है कि हमें किसी कार्य को समर्पण से काम करना चाहिए।